वैसे तो मैं ms Word के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, लेकिन ये वीडियो ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए है जिनको अभी तक ms Word का जो page setup वाला कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से नहीं पता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो टेन एक्स ज़रूर बढ़ने वाली है। ms Word में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं अभी भी छिपी हुई जिनको आपको जानना ज़रूरी है। तो बिना कुछ देर किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ms Word open कर लिया है और यहाँ पे आपको समझाने के लिए एक रैंडम पैराग्राफ की मुझे ज़रूरत है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे टाइप करूँगा इक्वल टू और बराबर आर ए एन डी टाइप करके ब्रैकेट को ओपन करूँगा और यहाँ पे पांच लाइन वाले पांच पैराग्राफ मुझे कम से कम चाहिए आपको समझाने के लिए। तो ये लिखने के बाद जैसे मैं एंटर करूँगा तो यहाँ पे पांच लाइन के पांच पैराग्राफ्स मेरे सामने आ जाएंगे। अब बात कर लेते हैं हम page setup के बारे में। तो page setup को समझने के लिए page setup देखिए चाहिए क्यों हमको, जब हम डॉक्यूमेंट को टाइप करने के बाद print आउट निकालेंगे तो वो प्रॉपर आना चाहिए। वैसे बहुत लोग समझते हैं कि ms Word से टाइपिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर है, लेकिन जब आप इसको print आउट करेंगे तो आपको वो बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए जिससे आपका जो पेज है वो परफेक्ट दिखाई दे ऑफिशियल वर्क के लिए। तो अगर आप ऑफिस में काम करते हैं या उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो देख लो, बहुत काम आने वाला है। सो, यहाँ पे आपको सबसे पहले कहाँ जाना है पेज को सेट करने के लिए, लेआउट वाले टैब पे। और ये चाहे आपके पास एम एस ऑफिस 2007 हो, चाहे आपका लेटेस्ट 365 हो या 2021 वर्जन हो, सब में सेम ये ऑप्शंस दिए गए होते हैं और इनको समझना बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है आपके पास मार्जिन का। अब मार्जिन क्या होता है, जब आप print आउट निकालेंगे तो ये टेक्स्ट जहाँ पे टाइप हो रहा है उसके चारों तरफ एक सफ़ेद हिस्सा और आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पे रूलर नहीं दिख रहा है, मैं रूलर और यहाँ से लेकर आता हूँ तो व्यू पे आप चले जाइए, अगर आपको ना दिखाई दे तो यहाँ पे रूलर का ऑप्शन दिखेगा, उसको आप सेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपके लिए आ, सारी चीज़ें समझना ज़्यादा ठीक रहेगा। तो यहाँ रूलर पे आप देख रहे हो कि बीच में एक वाइट हिस्सा आपको इस साइड में दिख रहा है और एक वाइट हिस्सा इस साइड में दिख रहा है और बाकी ये कुछ ग्रे पार्ट दिख रहा है। ये ग्रे पार्ट ये बताता है कि देखो यहाँ पे आप कोई भी चीज़ टाइप नहीं कर सकते हो और जब आप इसको print आउट करोगे तो ये जो साइड है ये ब्लैंक निकलेगी। अब ये ब्लैंक क्यों निकलेगी, जब आप फाइल में इस पेपर को print आउट निकाल के पिन करोगे तो जो टेक्स्ट है वो दब ना जाए। आपने देखा अक्सर करके हम जब print आउट निकाल लेते हैं, फाइल में पिन अप कर लेते हैं या पंच कर लेते हैं या बुक निकालते हैं उसको पंच करते हैं तो जो टेक्स्ट होता है वो दब जाता है। तो ये मार्जिन सिर्फ उसी के लिए छोड़ा जाता है कि जब आप इसे पिन करेंगे, पंच करेंगे तो ये जो साइड वाली चीज़ें हैं ये दबे ना। मार्जिन को आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पे नॉर्मल मार्जिन दे रखा है, इसके बाद जैसे नैरो करोगे देखो वाइट पार्ट आपका और घट गया। इसके बाद अगर इसे मॉडरेट करोगे तो ऊपर जगह रह गई जहाँ पे आप हेडर, फुटर, पेज नंबर ऐसी सारी चीज़ें डाल सकते हो। इसके बाद यहाँ पे देखो नीचे वाइड का ऑप्शन दिया गया है जिसमें ये सारी चीज़ें बिल्कुल बीच में आ जाएंगी। जैसे कोर्ट के जो कुछ ऑर्डर होते हैं स्टाम्प पेपर के लिए आप अगर निकाल रहे हो तो आपको मार्जिन जानना बहुत आवश्यक है। स्टाम्प पे अगर आप निकालते हो कोई चीज़। इसी तरह से ये नीचे एक दिया गया है ऑफिस 2003 डिफ़ॉल्ट, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो 2003 का जो डिफ़ॉल्ट मार्जिन था वो आ जाएगा।
अब आपको अपने हिसाब से मार्जिन चाहिए तो आप कहाँ जाओगे, आप कस्टम मार्जिन पे जाओगे और यहाँ पे आपको ये मार्जिन्स का ऑप्शन दिखेगा। इस पे टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट का मार्जिन आप सेट कर सकते हो। आप अपने पेपर के लिए एक स्केल ले लो और स्केल के हिसाब से यहाँ पे टॉप का मार्जिन मानो आपका एक इंच है तो एक इंच टाइप कर दो, सेंटीमीटर को आप अपने हिसाब से हटा दो और यहाँ पे इंच लिख दो। ऐसे बॉटम का अगर आपका दो इंच है तो दो इंच यहाँ पे टाइप कर दो सीधे सीधे, ये देखो। और इसे जैसे आप ओके करोगे तो वैसे आपका एक इंच टॉप से हो जाएगा और दो इंच बॉटम से हो जाएगा मार्जिन। तो आप इंच में भी लिख सकते हो। मैं दोबारा से एक बार कस्टम मार्जिन आपको दिखा देता हूँ। मैंने इंच में लिखा था लेकिन देखो उसने अपने आप सेंटीमीटर में उसको कन्वर्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे ही आपको ओरिएंटेशन का ऑप्शन दिख जाएगा। अब ओरिएंटेशन आपको यहाँ पे भी दिखेगा और यहाँ पे भी दिखेगा। आप अपने पेज पे जो भी डॉक्यूमेंट टाइप कर रहे हो उसको किस तरह से निकालना चाहते हो, मतलब आप उसको पोर्ट्रेट मोड में निकालना चाह रहे हो या लैंडस्केप मोड में निकालना चाह रहे हो, उसके लिए है, जैसा इसके आइकन पे भी दिख रहा है। तो कोई ये अगर इस तरह से पेज पे कुछ निकालना चाह रहे हो तो पोर्ट्रेट कर लो और इस तरह से निकालना चाह रहे हो तो लैंडस्केप कर लो। लेकिन इसमें भी एक बड़ी अच्छी चीज़ है, मैं ये डॉक्यूमेंट को और जगह कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ कि एक ही डॉक्यूमेंट में आप दो तरह के ओरिएंटेशंस भी अप्लाई कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं इसको भी पेस्ट कर लेता हूँ और एक बार यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर लूँगा। अब मानो कि बीच वाले पेज के लिए आपको एक चाहिए यहाँ पे लैंडस्केप पेज। सो आप मार्जिन के सेक्शन पे जाओगे, कस्टम मार्जिन पे जाओगे और यहाँ से जो लैंडस्केप है उसको सेलेक्ट करोगे और यहाँ पे अप्लाई टू पे दिस पॉइंट फॉरवर्ड पे सेलेक्ट करके और इसे अप्लाई कर दोगे। अब क्या होगा कि ये वाले पॉइंट को छोड़ के जो बाकी सारे पेजेस हैं वो यहाँ पे आप देख रहे हो कि लैंडस्केप मोड में आ गए हैं। अब आप चाह रहे हो कि ये ये तो लैंडस्केप हो गया, लेकिन इसके आगे वाला फिर से मुझे पोर्ट्रेट चाहिए। सो यहाँ पे कुछ भी आप टाइप कर लो और उसके बाद मार्जिन पे जाके, कस्टम मार्जिन पे जाके यहाँ से पोर्ट्रेट सेलेक्ट करो और दिस पॉइंट फॉरवर्ड पे क्लिक करके ओके कर दो। सो अभी क्या होगा, देखो बीच वाला जो पेज था वो आपका जो है लैंडस्केप हो गया, उसके बाद यहाँ पे जो अगला पेज थे वो पोर्ट्रेट शुरू हो गए। तो इस तरह से आप मार्जिन का इस्तेमाल कर सकते हो और एक ही डॉक्यूमेंट के अंदर दो अलग-अलग ओरिएंटेशन वाले पेजेस को लेकर आ सकते हो। क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको print करके मिलेंगे, एक फ्री ओ और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा, जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके PC पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60 परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पाँच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। इसके बाद आता है साइज़ का ऑप्शन। तो साइज़ का ऑप्शन बहुत सारे लोगों को पता है, लेकिन बहुत लोगों को कंफ्यूज करता है। कंफ्यूज क्या करता है कि यहाँ पे कौन सा साइज़ लेना है। अधिकतर लोग लेटर को सिलेक्ट करते हैं, जबकि जो पेज आपके printer में लगा हुआ है वही साइज़ आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ताकि आप जो भी यहाँ पे सेटिंग करोगे सेम एज सेटिंग आपके printer से print आउट हो। तो अगर आपके printer में ए फोर साइज़ का पेज लगा है तो आप यहाँ से ए फोर लीजिए। अगर आपके पास लेटर साइज़ का पेपर है तो आप लेटर लीजिए। मार्केट से जो रिम आपके पास आती है एक बार उसको देख लीजिए उसमें क्या लिखा हुआ है। बहुत लोगों के साथ ये दिक्कत है कि वो यहाँ पे लेटर सेलेक्ट करते हैं और अपने printer में ए फोर पेपर लगाते हैं और उसके बाद जो सारी चीज़ें हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं। जैसे पेज पे बॉर्डर लगा लिया या कुछ कर लिया तो डिस्टर्बेंस होती है। तो यहाँ पे आपको सेम वही साइज़ रखना है जो आप मार्केट से पेपर लेके आए हो और जो आपने printer में सेटिंग कर रखी है। printer में भी अगर आपने पेज गलत सेलेक्ट कर रखा है तब भी आपका print आउट गलत निकलेगा। तो एक बार अगर आपको printer की भी सेटिंग में आपको पेज सही करना है तो print पे चले जाइए और यहाँ से printer की प्रॉपर्टीज़ पे चले जाइए और यहाँ से एक बार देख लीजिए कि पेपर क्वालिटी के अंदर आपने पेपर कौन सा सेलेक्ट कर रखा है। कभी-कभी यहाँ से भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो जाती है। अगर आपने पेपर यहाँ से ए फोर, ए फाइव या ए सिक्स सेलेक्ट कर रखा है तब भी दिक्कत होती है print आउट निकलने में। तो यहाँ पे भी ए फोर होना चाहिए और आपके ms Word या डॉक्यूमेंट में जो भी डॉक्यूमेंट आप तैयार कर रहे हो वहाँ पे भी ए फोर होना चाहिए। इसके बाद आता है कॉलम का ऑप्शन। ये क्या करेगा कि आपके पेज की जो भी आपके टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको अलग-अलग कॉलम्स में डिवाइड कर देगा, जैसे आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा। तो किसी भी पैराग्राफ को कॉलम में कन्वर्ट करने के लिए आप वो पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद कॉलम सेक्शन पे जाएंगे और यहाँ से टू या थ्री कर देंगे। जैसे मैंने टू किया तो अभी आप देख रहे हो हमारा जो पूरा टेक्स्ट था, जो पूरा पैराग्राफ था, वो दो कॉलम में कन्वर्ट हो गया है। और अगर मैं इसे जस्टिफाई भी करूंगा तो ये देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। जैसे अगर आप कोई मैगजीन तैयार कर रहे हो, आप कोई नोट्स तैयार कर रहे हो और आपको कॉलम की ज़रूरत है तो आप इस तरह से कॉलम अप्लाई कर सकते हो। इसमें एक टिप्स मैं बहुत खास तौर पे जो इस्तेमाल करता हूँ, मैं बीच का पैराग्राफ भी सिलेक्ट करके उसको भी कॉलम में इस तरह से कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो ये भी बड़ा खूबसूरत लगता है जब आप कोई डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे होते हो तो उसमें बीच में ये कॉलम्स आ जाते हैं और जो आपके डॉक्यूमेंट को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाते हैं कि ऊपर एक पैराग्राफ आ गया, नीचे एक पैराग्राफ आ गया, बीच में कॉलम्स आ गए।
सो कॉलम का आप ये इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे एक वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि कॉलम की मदद से आप, अगर आपके पास बहुत लंबा कोई टेक्स्ट है और वो एक ही पेज में आपको print करना है तो आप कॉलम का इस्तेमाल करके उनको एक ही पेज में ला सकते हो और print आउट निकाल सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पे दे दिया, उसको ज़रूर देख लेना, बड़े काम का वीडियो है। अब चलो आगे बढ़ते हैं और अब आ जाते हैं ब्रेक वाले सेक्शन पे। ये ब्रेक सेक्शन कैसे काम करता है, लाइन नंबर क्या होता है और ये हाइपरनेशन क्या होता है, तीनों चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ लेते हैं ताकि आपको ये page setup ठीक से समझ में आ जाए। तो मैं ये करने के लिए सबसे पहले क्या करूँगा कि यहाँ से जो आपका कॉलम है उसको नन कर लूँगा ताकि आपकी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएँ। सो जब आप एक पेज से दूसरे पेज पर जाते हो या एक नया पेज की आपको ज़रूरत होती है तो आप क्या करते हो, आप यहाँ से एंटर करते करते पेज बनाते हो। मुझे लगता है और बहुत सारे लोग इस तरह की गलती करते हैं कि एंटर करेंगे फिर एक नया पेज बनाएंगे। उससे क्या होगा कि यहाँ पे मैंने मानो कुछ लिखा, एक पैराग्राफ में यहाँ पे भी लिख देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कितनी बड़ी आप गलती करते हो। यहाँ पे मैंने लिखा रैंडम से ही मैं एक पैराग्राफ यहाँ पे जनरेट करके दिखाता हूँ, पाँच स्लैश फाइव। देखो एक पैराग्राफ मैंने यहाँ बना लिया। अब मुझे इसके नीचे कोई सिग्नेचर ऐड करने हैं अपने, और जैसे मैं एंटर करूंगा यहाँ पे वैसे आप देखो इस वाले पेज पे भी फ़र्क पड़ना शुरू हो गया। मैं जैसे जैसे एंटर करता जाऊंगा इस पेज की सेटिंग पे फ़र्क पड़ेगा। और यही पेज नहीं, इसके आगे जितने और भी पेज होंगे जिन्हें आप इस तरह से बना रहे हो, मतलब आपने अगर 100 पेज बना रखे हैं और बीच में किसी पेज की सेटिंग में आपने कोई चेंजेस करे और पेज ब्रेक करके आपने काम नहीं किया है, एंटर करके काम किया है, तो ये दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। और बहुत सारे ऑफिसेज में होता है कि मानो उन्होंने 20 पेज बना रखे हैं, देखो इसका कितना बड़ा फ़र्क मैं आपको दिखाऊंगा। इसी तरह से मैंने इसको कॉपी किया और फिर से बहुत लोगों की तरह फिर से मैंने यहाँ पे ये डेटा पेस्ट कर दिया। अब आप इन तीनों पेजों को लगातार देखना कि अगर मैं यहाँ पे कोई चेंजेस करूँगा तो ये दोनों डॉक्यूमेंट की सेटिंग पे फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा। जबकि अगर आप यही काम पेज ब्रेक करके करते तो ये नहीं होता। मैं पेज ब्रेक करके आपको दिखाता हूँ। तो मैं ये डेटा यहाँ से कॉपी कर लूँगा, ये पेज वाला, और यहाँ से पेज को भी ख़त्म कर देता हूँ। अब देखो, अब मैं जहाँ पे मेरा मेन सेक्शन था ये वाला, इस जगह से मैं एक एंटर करूँगा और यहाँ से ब्रेक वाले सेक्शन पे जाके यहाँ से पेज को ब्रेक करूँगा। इस तरह से मेरा एक नया पेज साथ के साथ बन जाएगा। या पेज ब्रेक करने के लिए आप कंट्रोल के साथ में एंटर बटन को जैसे प्रेस करेंगे वैसे भी आपका जो पेज है वो ब्रेक हो जाएगा। दोनों ही परिस्थिति में एक नया पेज बनेगा। और जब आप डेटा को पेस्ट करेंगे तब आप देखिए, अब मैं काम करने के लिए अपने मार्जिन एरिया में कोई भी चेंजेस करना चाहूँगा इस पेज में तो इस पेज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप देखो मैं यहाँ पे कुछ भी लिख रहा हूँ या कोई भी एंटर कर रहा हूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है जैसे पहले पड़ रहा था। और सेम इसी तरह से होता है column break. Column break option भी आप इस तरह से एक कॉलम बना लीजिए तभी वर्क करेगा। दो कॉलम मैंने बना लिए। अब मुझे यहाँ से कॉलम को ब्रेक करना है तो बहुत लोग क्या करेंगे, एंटर कर करके इस तरह से कॉलम को ब्रेक करेंगे तब ये डेटा यहाँ पहुँचाएंगे। लेकिन कॉलम ब्रेक भी सेम इसी तरह से काम करता है। आप इस ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ ब्रेक ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे और देखिए आपके कॉलम का जो डेटा था वो एक बार में ही ब्रेक हो गया। अब आपको यहाँ पे कुछ चीज़ ऐड करानी है तो आप बड़े आसानी के साथ में करा सकते हो। तो आशा करता हूँ ये कॉलम ब्रेक ऑप्शन आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से पेज ब्रेक भी आ गया होगा और कॉलम ब्रेक भी आ गया होगा। अब सारी चीज़ों को पहले की तरह कर लेते हैं। तो कॉलम को हम हटा देंगे और ये डेटा भी हम एक ही पेज पर ले आते हैं सारा, ताकि आपको अच्छे से चीज़ें और समझ में आ जाएँ। तो हम इस तरह से इसे कर लेते हैं। अब आता है लाइन नंबर। लाइन नंबर बताता है आपके पेज में जो आपने सेंटेंस लिख रखे हैं वो कितने लाइंस हैं। तो जैसे ही आप अपने डेटा को सेलेक्ट करके और यहाँ से लाइन नंबर कंटिन्यूस पे क्लिक करेंगे तो वो जितने भी लाइन आपने अभी तक टाइप किए होंगे इन सारे लाइंस को यहाँ पे शो कर देगा। अगर आप यहाँ से रीस्टार्ट ईच पेज पे क्लिक करेंगे तो ये हर पेज के लाइन काउंट करके आपको दिखा देगा। मैं दोबारा सेलेक्ट करके रीस्टार्ट ईच पेज कर देता हूँ तो यहाँ पर ये दिखा देगा कि आपने अपने पेज पर कितना जो डाटा है वो टाइप किया है, कितने लाइंस टाइप करे हैं। इसके बाद यहाँ से आता है रीस्टार्ट ईच सेक्शन। तो मैं यहाँ पे दोबारा सेलेक्ट करूँगा एंड रीस्टार्ट ईच सेक्शन पे क्लिक करूँगा तो आपके हर पैराग्राफ में कितने कितने लाइन टाइप हैं वो यहाँ पे ये शो करके दिखा देगा। ठीक है, अब ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा लाइन किस प्रकार से काम करता है। और दोबारा सेलेक्ट ऑल करके हम इसे नन कर देंगे तो ये लाइंस गायब हो जाएंगे। अब देखो ये वाला ऑप्शन हाइपरनेशन का हर किसी को समझ में नहीं आता है, तो इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, बहुत काम का ऑप्शन है। जब आप टाइप करते हो बहुत सारी लाइंस ऐसी हो जाती हैं कि उसमें वर्ड्स जो हैं कट जाते हैं या एडजस्ट करने में दिक्कत होती है, तो ये क्या करता है उनके बीच की गैपिंग कम ना करके उसको अगले लाइन में लेके जाता है और एक डैश लगा देता है, जैसे आपने मैगजीन के अंदर देखा होगा। अभी आप गौर से देखिएगा किसी भी टेक्स्ट के पीछे कोई डैश नहीं है, लेकिन जैसे मैं इसको यूज़ करूंगा सेलेक्ट ऑल करके यहाँ से इस तरह से, तो यहाँ पे देखो साइड बार की जो स्पेलिंग है उसमें डैश आ गया, यानी आधा शब्द यहाँ पे है और आधा शब्द यहाँ पे है। अब और कोई शब्द ढूंढते हैं, देखो यहाँ पे भी साइड बार जो लिखा है उसमें डैश आ गया। तो ये क्या करता है कि ये अगली लाइन में कोई वर्ड अगर जा रहा हो तो वहाँ पे डैश लगा देता है, जिससे आपको पता चले कि ये जो वर्ड है ये अगली लाइन में चला गया। अब जैसे मैं आपको कुछ स्पेस और दूंगा, तो जैसे मैंने स्पेस दिया और तो कुछ चेंजेस किए तो आप देखो यहाँ पे रीडिंग वाले इसमें एक डैश आ गया है, यहाँ पे रिमेंबर्स में एक डैश आ गया है, ये अगली लाइन में चला गया है। तो इस तरह से जो हाइपरनेशन है वो काम करता है। अगर आप यहाँ से इसे नन कर दोगे तो सारे शब्द जैसे थे वैसे ठीक हो जाएंगे। तो आशा करता हूँ कि ये जो वीडियो है ये आपके बहुत काम आया होगा, आप समझ गए होंगे कि प्रॉपर page setup क्या होता है ms Word में, इसका क्या महत्व है। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।